Hello guys, welcome to Exactway. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। ये क्वेश्चंस आपको हाई लेवल के क्वेश्चंस हैं, लेकिन इन क्वेश्चंस का सीधा आने का चांसेस है क्योंकि ये क्वेश्चंस रिपीटेड हैं, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं और इस तरीके के क्वेश्चंस अगर आपको एग्जाम में आ जाएगा तो आप बहुत ज़्यादा डर जाओगे। लेकिन डरने की बात नहीं है, बहुत ही आराम से हम सॉल्व करेंगे, बहुत ही जल्दी सॉल्व करेंगे और आप देखोगे कि ये सारे क्वेश्चंस अब आपके लिए बहुत ही मजे का खेल होगा और आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये सेट फाइव है, इससे पहले चार सेट बना चुका हूं रीजनिंग पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पे बेस्ड, तो वो चारों सेट जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उन सारे वीडियोस को जरूर जाकर के देखिए, फिर आपको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। लेकिन इससे पहले कि पहला प्रश्न सॉल्व करें, जो क्वेश्चन मैं आपको चौथे सेट में आपके लिए छोड़ के गया था उस क्वेश्चन का आंसर जरूर करना चाहिए, जरूर कर लेते हैं। तो देखिए ये क्वेश्चन था आपका, आपको इस फिगर को देख करके बताना था। क्या बताना था? देखिए ये आपका ये एक पेपर है और ये डॉटेड पोर्शन जो आप देख रहे हो, यहाँ से पेपर को मोड़ दिया जाता है, तब आपको बोला जाता है कि ये किस तरीके का फिगर बन करके आएगा। अगर यहाँ से पेपर को, इस जगह से पेपर को मोड़ दिया जाए तो कौन सा फिगर बन के आएगा, वो आपको इन सारे ऑप्शंस में से चेक करके बताना था। तो हल्का सा यहाँ पे आपको ना सोचना होगा, समझना होगा। ये चीज जो अगर आप यहाँ से पेपर को फोल्ड करोगे, इस तरीके से पेपर को फोल्ड करोगे तो यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से फिगर बन जाएगा। क्या ये कुछ इस तरीके से फिगर बनेगा? ये नीचे वाला पोर्शन इधर आ जाएगा। अब ये ऊपर है तो ये चीज आपका कुछ इस तरीके से जाएगा क्योंकि ये ऊपर की तरह जा रहा है। ठीक है, एक बार गौर करके देखो आप, कुछ इसी तरीके से जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा डी, यही फिगर बन करके आएगा आपका। तो ये सारी चीजें आपको ना ध्यान से देखने से समझ में आएगा। जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे इस तरीके के क्वेश्चंस को, उतना जल्दी आप इसे सॉल्व कर लोगे। इसलिए इस तरीके के फिगर्स वाले क्वेश्चंस मैं आप पे पहले छोड़ता हूं ताकि आप आंसर करो, फिर मैं जाकर के अगले सेट में उसका आंसर कर देता हूं। तो देखिए अगर आपकी सोच डेवलप हो जाती है तो बहुत अच्छा, अगर आपकी सोच उतनी अच्छी हद तक नहीं डेवलप हुई है तो आपको एक एक शॉर्ट हैंड ट्रिक भी मैं आपको बता देता हूं। कुछ इस तरीके से ये काम करेगा। सॉरी, ये तो जादू का हाथ बन गया, एक और उंगली डाल देते हैं। ठीक है, तो ये आपका हाथ है। आप क्या करोगे एग्जाम में, क्या करना है, इसी तरीके का फिगर जो आपका यहाँ पे है इसे समझ लेना कि ये आपका डॉटेड पोर्शन है, ये आपका डॉटेड पोर्शन है और दूसरा हथेली जो आपका होगा कुछ इस तरीके से, वो आपका दूसरा साइड है। और आप ये फिगर जो है सीधे आप बना लेना अपने हाथ पे, ये इस तरीके से फिगर बना लेना और अपने हाथ को दूसरे हथेली में जोड़ करके देखना, तो जिस तरीके से वो फिगर बन करके आएगा समझ लेना वही आपका आंसर है। तो अपने हाथ को एक बार जोड़ करके देखो, आपका फिगर कुछ इस तरीके से आएगा। तो ये आपका यहाँ पे दिख रहा है, इसमें आपका वो फिगर दिख रहा है। ठीक है, ये देखिए इस तरीके से आपका फिगर आ रहा है ना, यही चीज आपको आंसर दिलाएगा। इस तरीके से भी आप सोच सकते हो अगर आपकी थिंकिंग कैपेसिटी अभी स्टार्टिंग में उतनी नहीं डेवलप हुई हो तो, तो अगर, लेकिन अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपकी थिंकिंग एबिलिटी उस हद तक डेवलप हो जाएगी। बस आपको बस यही कहूँगा, सारे सेट के साथ जुड़िए, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जिनके साथ आपकी थिंकिंग एबिलिटी बहुत इन्हेंस होगी, बहुत बढ़ जाएगी। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये स्मॉल एक शॉर्ट ट्रिक था जो कि मैं आपको पर्सनली आपको फेवर करते हुए ये बता रहा हूँ, तो इस तरीके से भी आप आंसर कर सकते हैं। Let's move on to the next question. तो गाइज ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरीके के क्वेश्चन को अगर आप सॉल्व करना समझ लेते हो अच्छे से, यहाँ पे अच्छे से ध्यान दे लेते हो, तो आप यकीनन मुझे बहुत तहे दिल से thanks करोगे, क्योंकि एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन पूछने वाला है। ये आपके प्रीवियस ईयर के पूछे हुए क्वेश्चन है और ये हाई लेवल के क्वेश्चन है। अगर आप इसको सही तरीके से बनाना नहीं समझोगे, छोड़ के चले आओगे, और शायद ये एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है इससे, या फिर इससे रिलेटेड चार क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। तो चलिए समझ तो लेते हैं पहले आखिरकार ये क्वेश्चन क्या क्या रहा है। यहाँ पे देखिए A B C D E F G H are sitting around a circular table. ये एक सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन होता है। इसमें क्या कहता है, आपको या तो एक सर्कुलर टेबल पे बैठा दिया जाएगा या तो एक रेक्टेंगुलर टेबल पे बैठा दिया जाएगा। यहाँ पे क्या कर रहा है, आपको एक सर्कुलर टेबल पे आठ लोगों को बैठा दिया जाता है। तो ये एक सर्कुलर टेबल है, हमने बना लिया। फिर कह रहा है क्या, ये कितने मेंबर बैठ रहे हैं इस सर्कुलर टेबल पे, तो ए, ए से लेके एच तक, यानी कि A B C D E F G H, तो कितने हो गए, आठ मेंबर हो गए टोटल। तो आठ मेंबर एक टेबल पे बैठ रहे हैं, तो इस तरीके से हम लोग बना देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। इसी तरीके से बनाइएगा, हर मेंबर के अपोजिट में एक मेंबर डालिएगा। जिस तरीके से मैं फिगर बना रहा हूँ उसी तरीके से आप एग्जाम में कीजिएगा, तो चीज़ें आपको हौच-पौच नहीं होंगी, आपको देखने में फिगर ठीक लगेगा, कुछ भी आपको परेशानी नहीं होगी समझने में। फिर क्या कह रहा है देखिए, ध्यान से देखिए, ध्यान से समझिए। यहाँ पे कह रहा है sitting around a circular table facing centre. ये आठों मेंबर केंद्र के सामने एक गोलाकार मेज के आसपास बैठे हैं और सेंटर की तरफ वो लोग देख रहे हैं। तो सेंटर कहाँ है, ये आपका सेंटर है। तो सब लोग सेंटर की तरफ मुंह करके रखे हुए हैं। यहाँ इस तरीके से सब लोग सेंटर की तरफ उनका मुंह है। इस तरीके से हम लोग बना लेंगे, समझ लेंगे। ये इतना बनाने की जरूरत नहीं है, आपके अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ये एरो देने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप दे देते हो तो अच्छी बात है। फिर अब यहाँ से क्वेश्चन मेन स्टार्ट हो गया, अब आपको लोगों को बैठाना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, H is fourth to the left of B. क्या है, एच जो है चौथा स्थान पे बैठा है लेफ्ट में, यानी कि बाएं, बाएं किसके, तो बी के, बी के बाएं चौथे स्थान पे बैठा हुआ है। तो बी कहाँ बैठा हुआ है, इन, इस सर्कुलर टेबल पे बी कहाँ बैठा हुआ आपको पता है क्या, तो नहीं पता है। तो जो मेंबर के बारे में स्टार्टिंग में आपको दिया जाए ना, हर मेंबर को आपको जो जहां से स्टार्ट किया जाए तो उसमें आप एक मेंबर को कहीं पे भी सजा दो आप। तो मान लो बी यहाँ पे बैठा हुआ है, ठीक है, तो बी हमने यहाँ पे मान लिया कि बी यहाँ बैठा हुआ है, आप यहीं पे मानना, हमेशा नीचे ही मानना। फिर क्या कह रहा है, H is fourth to the left of B. H क्या है, एच बी के बाईं ओर से चौथा है, बाईं ओर से यानी कि लेफ्ट में, तो चौथा है, चौथे स्थान पे बैठा हुआ है। तो एक दो तीन चार, एच यहाँ पे यहाँ बैठा हुआ है, बाईं ओर पे बैठा हुआ है। तो अब आप बाईं कैसे समझोगे कि लेफ्ट कौन सा हुआ, तो आप कंसीडर कर लो बी जो है आप हो, ठीक है, बी कौन है, तो आप हैं, समझ रहे हो मेरी बात। आप खुद को यहाँ पे मान लो कि आप बैठे हुए हो और ये आपका चेहरा है, चेहरा किधर की तरफ है, सेंटर की तरफ है। तो अगर आपका चेहरा सेंटर की तरफ है तो इधर वाला हाथ आपका लेफ्ट हैंड होगा और इधर वाला हाथ आपका राइट हैंड होगा। तो जहां पे भी जिस भी मेंबर के बात की जाएगी उस जगह पे आप खुद को मान लेना और आप सोचना कि आपका लेफ्ट हैंड किधर है, वही सारे लोगों का लेफ्ट होगा, और आपका राइट हैंड किधर है, वही सारे लोगों का राइट होगा। तो अगर आप यहाँ पे बैठे हुए तो आपका लेफ्ट हैंड इधर है, तो बोल रहा है कि बाईं बी के बाईं ओर से चौथे स्थान पे बैठा है, तो बाईं ओर क्या हो गया, यहाँ इस तरीके से आपका लेफ्ट जा रहा है, ठीक है। ये चीज आपको समझ में आ गया। अब क्या कह रहा है, एच जो है आपका, मतलब H is fourth to the left of B, H क्या है, बी के चौथे स्थान पे है लेफ्ट में, और and second to the right of F, और सेकंड है एफ के दाईं ओर से। तो एफ कहाँ है, तो कह रहा है आपको कि एच जो है वो किधर है, राइट में है, किसके, तो एफ के, और कितना राइट में है, तो दो कदम राइट में है। तो देखिए अगर हम लोग एफ यहाँ पे बना दे तो एफ का राइट किधर हुआ, एफ का राइट आपका ये इधर इस तरीके से हुआ, तो एफ का राइट आपका अगर इधर चला गया तो राइट से कितना बोल रहा है एच, तो एफ के दो राइट है, तो एक दो, और राइट तो यहाँ पे आपका एच हो गया, ठीक है। तो इस एच से आपका एफ निकल करके आ गया। अब आपको क्या कह रहा है, A is third to the left of C, एक किधर है, थर्ड है लेफ्ट ऑफ सी के, सी के बाईं ओर से तीसरे स्थान पे ए बैठा हुआ है, ठीक है। तो लेफ्ट मतलब बाईं ओर में, सी के बाईं ओर जो है तीसरे स्थान पे कौन बैठा हुआ है, तो ए बैठा हुआ है। तो सी कहाँ है यहाँ पे, तो आपको सी पता ही नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग बना लेंगे, जिसके बारे में अभी तक पता नहीं चला उसको हम लोग सीधे यहाँ पे लिख लेंगे। सी के बाईं ओर यानी कि लेफ्ट साइड में है कितने नंबर पे, तो तीसरे नंबर पे, तो एक दो और यहाँ पे ये तीन है, तो तीसरे नंबर पे ए बैठ गया है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे इस तरीके से एरो दे दो ताकि आपको पता चल सके कि लेफ्ट में है। फिर क्या कह रहा है, A is the third left of C, C who is not, जब भी हु का प्रयोग हो तो हु किसके लिए प्रयोग होगा, हु के जस्ट पीछे क्या है, सी है, तो सी के लिए है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, left of C who is not an immediate neighbour of F. C क्या है, इमीडिएट नेबर मतलब करीबी पड़ोसी नहीं है किसका, तो एफ का। यानी कि क्या बोल रहा है आपको कि एफ का करीबी पड़ोसी कौन है, तो या तो ये हो सकता है या तो ये हो सकता है, यही दो है ना एफ का करीबी करीबी पड़ोसी। तो बोल रहा है सी यहाँ पे नहीं बैठा हो सकता है और ना तो यहाँ बैठा हो सकता है, सी एफ का करीबी पड़ोसी नहीं है। तो देखिए अगर सी यहाँ नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो बचा हुआ कौन जगह है, तो या तो यहाँ होगा या तो यहाँ होगा या तो यहाँ होगा। तो सी कहाँ होगा, तो मान लीजिए अगर हम लोग सी यहाँ पे डालते हैं तो फिर क्या बोल रहा है, सी के तीसरे लेफ्ट में यानी कि बाईं ओर से ए है, तो एक सी का बाईं बायां हाथ किधर है, लेफ्ट हैंड इधर है।
ये आपका सी का लेफ्ट है, तो सी के लेफ्ट में तीसरे स्थान पे ए है, तो एक दो तीन, अगर सी यहाँ पे डालते हैं तो एक दो तीन यहाँ पे आपको ए होगा, लेकिन यहाँ पे तो एच पहले ही से बैठा हुआ है, तो सी यहाँ पे नहीं होगा इसका मतलब। तो सी मान लीजिए अब यहाँ पे है, ठीक है, इसको काट दीजिए, सी मान लीजिए यहाँ पे है, तो सी हमने अगर यहाँ पे माना तो फिर अब यहाँ से लेफ्ट बाईं ओर तीसरे स्थान पे देखिए तो ए को बैठाया जा सकता है क्या, तो एक दो तीन, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे तो कोई मेंबर नहीं है, तो हाँ यहाँ पे बैठाया जा सकता है। तो यहाँ पे कौन बैठेगा, यहाँ पे आपका ए बैठ जाएगा, ठीक है। अब किसी का मन में आ रहा होगा कि सर यहाँ पे भी एक बार चेक कर लीजिए कि अगर सी यहाँ पे होता तो ए बाईं ओर से तीसरे स्थान पे होगा कि नहीं। तो अगर मान लो सी यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं तो एक दो तीन, तो यहाँ पे पहले ही से एफ बैठा हुआ है, तो यहाँ पे तो ए बैठ नहीं सकता है, एक ही कुर्सी पे दो आदमी तो बैठ नहीं सकता है, तो इसीलिए आपको पता चल गया कि सी यहाँ नहीं होगा, सी यही होगा, यही आपका राइट आंसर है। अब देखिए अब क्या बोल रहा है, G is second to the left of A. G क्या है, जी ए के बाईं ओर से दूसरे स्थान पे है। यहाँ पे भी हिंदी में भी लिख दिया हूँ और इंग्लिश में भी लिख दिया हूँ, G second to the left of A. तो जी क्या है, बाईं ओर से, जी ए के बाईं ओर से दूसरे स्थान पे है, तो जी ए के, तो ए यहाँ पे है, तो ए का बायां ओर यानी कि लेफ्ट किधर होगा, तो ए का लेफ्ट इधर होगा, ठीक है, ए का लेफ्ट आपको इधर हो जाएगा, क्योंकि आपका अगर मुंह इधर है तो आपका राइट हैंड इधर होगा, लेफ्ट हैंड इधर होगा, तो ए का लेफ्ट इधर है, तो ए के कितने लेफ्ट में हो यानी कि कितने बाईं ओर है, तो आपको दिया हुआ है जी सेकेंड है, सेकेंड लेफ्ट है, तो सी जी जो है दो कदम आगे है लेफ्ट साइड में, यानी कि बाईं ओर से बैठा हुआ है ए के। तो यहाँ पे गिनती चालू कर दो आप, एक दो, तो दो हो गया, बाईं ओर से भी हो गया, तो यहाँ पे कौन बैठेगा, यहाँ पे जी बैठेगा, जो कि आपको यहाँ पे बोल रखा है। तो अभी तक हमने इतने लोगों को बैठा दिया है। अब क्या बोला है, लास्ट लाइन पे चलिए, D is the second to the right of E. तो यहाँ पे क्या कह रहा है, D is second to the right of E, E के राइट में है, यानी कि कहाँ है, दाहिने ओर में है। तो ई यहाँ पे अगर हमने बना दिया तो ई के दाहिने ओर दूसरे स्थान पे होगा, तो ई का दाहिना क्या है, इधर है, राइट साइड किधर है, इधर है, तो दूसरा स्थान बने एक दो, तो यहाँ दूसरे स्थान पे कौन बैठा हुआ है ई के, तो डी बैठा हुआ है। तो आपको इस तरीके से फिलअप करना है, यहाँ पे अब आपको सजाना है। तो मान लीजिए अगर हम ई को यहाँ बैठाते हैं, ठीक है, तो बोल रहा है ई के राइट साइड में, यानी कि दाएं दाहिने ओर में, तो दाहिना ओर ई का कौन सा है, तो ये इस तरीके से दाहिना ओर हो जाएगा। तो ई के राइट साइड में दूसरे स्थान पे बैठाना है, तो ये आपका पहला स्थान, ये आपका दूसरा स्थान, तो दूसरे स्थान पे तो पहले ही जी बैठा हुआ है, तो इसका क्या मतलब हो गया कि ई यहाँ पे नहीं होगा, ई यहाँ पे नहीं होगा, ई कहाँ होगा, ई यहाँ पे डाल के देखिए, क्योंकि यही दो जगह बचा हुआ था ना, एक ये जगह बचा हुआ था और एक ये जगह बचा हुआ था। तो अगर हम ई को यहाँ बैठाते हैं तब आपको दाहिनी ओर से दूसरे स्थान पे डी को बैठाना है। तो ई का दाहिना ओर किधर है, ई का दाहिना ओर इधर है, जो कि आपका राइट हैंड है, वही आप ई आप खुद को मान लो तो आपका राइट हैंड आपका ये हो गया। तो ई के दाहिने ओर पे दूसरे स्थान पे, तो एक दो, तो ये जगह खाली है, तो इसी जगह पे आपको किसको डालना है, डी को डालना है, जो कि आपको क्वेश्चन में बोल रहा है। तो हमने डी को यहाँ पे डाल दिया। अब देखिए कोई भी जगह खाली बचा हुआ है क्या, तो कोई भी जगह खाली नहीं बचा हुआ है, आठों जगह पे आठ लोग बैठ गए हैं। अब आपको क्वेश्चन का आंसर करना है, who is on the immediate right of F. Immediate right of F यानी कि एफ के नजदीकी दाईं स्थान पर कौन है, तो एफ के नजदीकी दाईं स्थान, तो एफ ये है, नजदीकी लोग कौन होते हैं, तो ए और जी नजदीक के उसके नेबर हैं। दाईं ओर से नजदीकी कौन है, तो दाईं ओर मतलब क्या होता है, राइट साइड, तो राइट साइड कौन है, एफ का राइट साइड ये है, तो एफ का राइट साइड इमीडिएट यानी कि नजदीकी मेहमान कौन है या फिर पड़ोसी कौन है, तो ए है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इस क्वेश्चन को अगर आप अच्छे से समझ गए ना, तो आप समझ लीजिए कि बैंकिंग के एग्जाम में आपको पांच मार्क्स कहीं नहीं गया। पांच मार्क्स का क्वेश्चन आप सीधे सॉल्व कर लोगे। पांच मार्क्स का क्वेश्चन पूछता है रीजनिंग पे, यही एक क्वेश्चन दे देता है और इससे रिलेटेड आपको पांच क्वेश्चन पूछता है। आपने इस फिगर को बना लिया, यहाँ पे मैं एक ही क्वेश्चन लेकर के दिखा रहा हूँ, इससे रिलेटेड आपको पांच क्वेश्चन पूछ देगा। यहाँ पे भी क्या आपको पूछ रहा है, एफ के इमीडिएट राइट में कौन है, तो आपने आंसर किया ए। फिर आपको एक अलग क्वेश्चन पूछ देगा कि आपको डी के बगल में कौन कौन मेंबर है, तो आपका क्या आंसर रहेगा, सी और बी रहेगा। ये भी एक नंबर का क्वेश्चन पूछ देगा, यानी कि दूसरा दो नंबर मिल गया। फिर आपसे क्या पूछेगा कि ई के अपोजिट में कौन बैठा हुआ है, तो ई के अपोजिट में देखिए कौन बैठा हुआ है, तो एफ जी बैठा हुआ है, तो ये आपका तीसरा नंबर, तीन नंबर मिल गया। फिर आपको चौथा क्वेश्चन पूछ सकता है कि एच के इमीडिएट राइट में दूसरे नंबर पे कौन बैठा है, तो इमीडिएट राइट कौन है, तो ये आपका इमीडिएट राइट है, तो उसके दूसरे नंबर पे, तो दूसरा नंबर पे सी बैठा हुआ है। तो इसी तरीके से एक क्वेश्चन आपको ये स्टेटमेंट दे दिया जाता है और इस स्टेटमेंट से जुड़े हुए पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको यहाँ पे फिगर बस बनाना है, फिगर बनाने आ गया तो बाकी सारी चीजें आप मक्खन की तरह बना लोगे। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो थोड़ी सी परेशानी जरूर हुई होगी, क्योंकि ये नया चीज आपको लग रहा होगा, तो इसे फिर से देखिए, बार बार देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। इतनी आसानी से मैं समझाया हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और इस पे मैं कुछ और प्रैक्टिस करा दूंगा ताकि आपको कोई भी परेशानी नहीं हो। तो आपका तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये रहा। देखिए ये एक नंबर का क्वेश्चन है जो कि आपको देखते ही से आंसर करना है और आपको मिल जाएगा एक नंबर। कैसे देखिए, आपको इस क्वेश्चन में हर फिगर को देखना है और पता करना है कि कौन सा फिगर अटपटा है, कौन सा फिगर बाकी सभी सभी फिगर से अलग दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये क्या एक फि-, पहला फिगर में चेक कीजिए। तो पहला फिगर में क्या है, आपको ये तीन बॉक्सेस दे दिए गए हैं जिसमें आपको एक नीचे ब्लैक है, ऊपर व्हाइट है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको नीचे में ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, जिसे मैं रेड कलर से आपको करके दिखा रहा हूँ, उसके ऊपर में क्या है, व्हाइट है, ठीक है, मतलब नीचे वाला ब्लैक ऊपर वाला व्हाइट। फिर यहाँ पे भी देखिए नीचे वाला ब्लैक, ऊपर वाला व्हाइट, लेकिन इस बॉक्स में देखिए कि नीचे वाला आपका व्हाइट है, ऊपर वाला ब्लैक है, ठीक है। अब यही पैटर्न अगर बाकियों में फॉलो कर रहा होगा तो ठीक है, नहीं फॉलो कर रहा होगा तो यही आंसर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, ऊपर वाला ब्लैक है, ऊपर वाला ब्लैक है, ऊपर वाला ब्लैक है, और नीचे वाला व्हाइट है, नीचे वाला व्हाइट है, नीचे वाला व्हाइट है। तो ये तीनों के तीनों एक ही तरीके से आपको फिगर बना हुआ है, तो ये तो नहीं होगा। फिर आपका आंसर यहीं पे मिल गया कि ए ही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको एक ही पैटर्न तीनों फिगर में फॉलो करना है। जो भी फिगर में एक ही पैटर्न फॉलो नहीं दिखता होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन फिर भी चलिए मैं आपको समझा देता हूँ ताकि आप चेक कर सको। यहाँ पे देखिए सब लोग है ना इधर की तरफ देख रहे हैं और इधर की तरफ देख रहे हैं तो नीचे की तरफ, पीछे की तरफ उनका ब्लैक है, पीछे की तरफ ब्लैक है, पीछे की तरफ ब्लैक है, और आगे की तरफ व्हाइट है, आगे की तरफ व्हाइट है, आगे की तरफ व्हाइट है। तीनों एक ही चीज, एक ही पैटर्न, एक ही लॉजिक को फॉलो कर रहे हैं, तो ये भी आपका आंसर नहीं है, ठीक है। फिर यहाँ पे भी देख लीजिए नीचे ब्लैक, नीचे ब्लैक, नीचे ब्लैक, ऊपर व्हाइट, ऊपर व्हाइट, ऊपर व्हाइट, तो ये भी आपका आंसर नहीं है। ये भी सही पैटर्न फॉलो कर रहा है, सबके सब एक ही तरीके के सारे मेंबर्स एक ही तरीके के पैटर्न फॉलो किए जा रहे हैं। यहाँ पे भी आपको देखिए कि यहाँ पे भी नीचे ब्लैक, नीचे ब्लैक, नीचे ब्लैक, ऊपर व्हाइट। बस एक यही ऐसा ऑप्शन था जिसमें क्या दिखा रहा था आपको, नीचे ब्लैक, नीचे ब्लैक, लेकिन यहाँ पे नीचे ब्लैक होना चाहिए तो यहाँ पे नीचे व्हाइट है, ऊपर में ब्लैक दे दिया है। तो यही आपका आंसर है, यही है जो कि बाकियों की तरह एक पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहा है अपने सभी मेंबर्स के साथ। तो यही आपका आंसर हो गया, ऑड वन आउट में यही आपका आंसर हो गया। तो चलिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखिए, आपको क्या करना है, यहाँ पे एक नंबर आपको मिसिंग दे दिया हुआ है। देखिए ये जो है एक मिसिंग नंबर है, आपको पता करना है कि आपको यहाँ पे कौन सा ऐसा नंबर डाले ताकि ये जो बॉक्स है, आपको तीन बॉक्स जो आपको दिख रहा है वो एक खास किसी भी लॉजिक को फॉलो कर रहा होगा। तो इस तरीके के आपको कई सारे पीछे के चार सेट में मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व कराना सिखा दिया हूँ। आप यहाँ पे भी एक और अच्छे तरीके से समझ लीजिए, एक नया तरीके का क्वेश्चन है। वैसे आप प्रीवियस ईयर के बाकी चारों सेट जरूर सॉल्व कर लीजिए, तभी आपको बाकी सारे टाइप के क्वेश्चन पे एक पकड़ बन जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको क्या कह रहा है, 29 यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे 13 दिख रहा है, यहाँ पे 18 दिख रहा है। मैं आपको क्या बोला था कि आप उस तरीके के ग्रुप को ले लीजिए जो कि जिसमें सबसे बड़ा बड़ा संख्या नंबर दिया हुआ है। तो ये तो आपका सबसे बड़ा बड़ा संख्या दिया हुआ है ना। फिर आप चेक करो कि ये नंबर में ये नंबर लाने के लिए इन दोनों बचे हुए मेंबर में क्या जोड़ घटाव गुना भाग किया गया है। तो यहाँ पे देखिए तेरह प्लस अट्ठारह किसी भी तरीके से करोगे तो आप उनतीस से अधिक हो जाएगा, चाहे आप प्लस करो चाहे आप माइनस करो डिवीजन करो, ये उनतीस नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, जब इस तरीके से आपको नहीं आएगी तो समझ लेना है कि इन दोनों के साथ कोई भी काम करके ये थर्ड नंबर नहीं लाया गया, बल्कि यहाँ पे आपको तीनों का तीनों नंबर जो है जोड़ दिया जाएगा या गुना कर दिया जाएगा, जो कि बाकी सारे बॉक्सेस में आपको सेम पैटर्न फॉलो करेगा। तो एक बार चलिए हम लोग चेक करके देखते हैं। यहाँ पे देखिए उनतीस है पहले में, फिर थर्टीन है, फिर कितना है अट्ठारह है। दूसरे रो में कितना है थर्टी थ्री है, फिर ए है, फिर आपका कितना है उन्नीस है, यहाँ पे कितना है थर्टी है, प्लस ट्वेंटी सेवन है, प्लस थ्री है। तो इसको एक बार जोड़ करके देखिए, सत्ताईस प्लस तीन कितना होता है तीस, और तीस प्लस तीस कितना होता है सिक्सटी। ऊपर वाले को जोड़ करके देखिए, अट्ठारह प्लस तेरह कितना होता है thirty one, thirty one plus twenty nine कितना होता है सिक्सटी। तो अब आपको पैटर्न समझ में आ गया कि सिक्सटी है, यानी कि हर हर लाइन जो है सिक्सटी सिक्सटी सम दे रहा है। तो ये बीच वाला लाइन भी कितना देगा सम, सिक्सटी देगा। तो यहाँ पे देखिए थर्टी थ्री है और यहाँ नाइनटीन है, थर्टी थ्री प्लस नाइनटीन कितना होता है फिफ्टी टू। तो 52 में कितना जोड़ेंगे तो आपको 60 आ जाएगा। तो 52 में अगर हम 8 जोड़ते हैं तो 60 आ जाता है, यानी कि 8 आपका आंसर होगा। तो 8 कहीं दिख रहा है आपको, तो 8 आपका यहाँ पे दिख रहा है, तो 8 आपका सही आंसर हो गया, बी आपका आंसर सही है। चलिए अब इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखते हैं। इस तरीके के कई सारे क्वेश्चन मैं आपको प्रीवियस ईयर के बाकी चारों सेट में करा चुका हूँ। पीछे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया जाएगा, उसमें जरूर जाकर के देख लीजिए। वो सारे सेट आपको इस तरीके के क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, और अगर आप इसे ट्रिक से समझ लेते हो तो एक नंबर कहीं नहीं गया पांच सेकंड में आंसर करने में, एक नंबर कहीं नहीं गया, मुफ्त के नंबर हैं ये आपको। और अगर आपको ये ट्रिक नहीं पता होगा तो बनेगा ही नहीं ये सवाल। कैसे नहीं बनेगा, तो चलिए क्वेश्चन समझ के देख लेते हैं कैसे बनेगा या नहीं बनेगा। यहाँ पे कह रहा है ए डिनोट्स डिवाइडेड, ठीक है, यानी कि ए दर्शाता है विभाजित को, B denotes added, B denotes क्या, बी क्या डिनोट करता है तो प्लस को, ठीक है, और ए किसे डिनोट करता है डिवीजन को, ठीक है। फिर यहाँ पे एक्स किसे डिनोट करता है सब्ट्रैक्शन को, एक्स संकेत मिलता है घटाने को, ठीक है। फिर आर किसे डिनोट करता है मल्टीप्लिकेशन को, ये चीज है। तो इस तरीके से अब आपको क्या करना है, या तो आप क्वेश्चन यहीं पे फिगर बना लो या तो एक बॉक्स बना दो, ठीक है। उसमें आपको क्या करना है, प्लस माइनस इंटू डिवीजन आपको जो रफ सेट मिलेगा वहां पे लिख देना है। प्लस किसे डिनोट करता है तो प्लस डिनोट करता है बी को, ठीक है, तो बी आप प्लस के ऊपर बना लेना है, ठीक है। फिर माइनस किसे डिनोट करता है तो माइनस डिनोट करता है आपको एक्स, तो एक्स यहाँ पे आप बना दो। फिर ठीक है, फिर आपको आर डिनोट्स मल्टीप्लिकेशन, तो आर किसे डिनोट करता है मल्टीप्लाई को, तो आर मल्टीप्लिकेशन के पास आर बना दिया हमने। फिर क्या कह रहा है आपको डिवीजन किसे डिनोट करता है तो ए को, ए डिवीजन को डिनोट करता है, तो हमने यहाँ पे ए बना दिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सीधे जहां जहां जो जो नंबर था अल्फाबेट दिया हुआ था वहां पे आपको साइन डाल देना है। तो यहाँ पे देखिए 18 है तो 18 का 18 लिख दीजिए। आर की जगह पे आपको क्या करना है, इंटू करना है, तो आर के जगह हमने इंटू कर दिया। फिर 12 का 12 हमने सीधे लिख दिया। ए के जगह आपको क्या लिखना था, तो ए के जगह आपको डिवीजन लिखना था, ठीक है, तो ए के जगह हमने डिवीजन लिख दिया। फिर बचा हुआ क्या नंबर था, 4 लिख दिया। मतलब जितने अल्फाबेट हैं उसके जगह ये साइन आपको डालते रहना है। फिर चार आया, चार के बाद क्या है, एक्स है, तो एक्स के जगह हमने क्या लिखना था, तो एक्स यहाँ पे देखिए एक्स यहाँ पे, तो एक्स के जगह पे आपको माइनस लिखना था, तो यहाँ माइनस लिख दिए। और फिर बचा हुआ नंबर क्या है, एट, एट के बाद बी आता है, तो बी के जगह हमने क्या लिखना है, प्लस को लिखना है, तो यहाँ पे हम लोग प्लस लिख देते हैं। फिर बचा नंबर क्या है, छः, तो अब आपको इसको सीधे इवेल्युएट करना है, इसका आंसर निकालना है। आंसर भी कैसे निकालना है, तो बॉडमास के रूल से। बॉड मास क्या कहते हैं कि पहले आपको ब्रैकेट का काम होगा, फिर ऑफ का काम होगा, फिर डिवीजन का, मल्टीप्लिकेशन का, एडिशन का, फिर सब्ट्रैक्शन का। यही आपको सीक्वेंस फॉलो होगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि पहले अभी आपको यहाँ से स्टार्ट करना है तो पहले मल्टीप्लाई ही कर देना है, अठारह गुने बारह करना है, ऐसा नहीं करना है। आपको यहाँ पे क्या करना है, बारह डिवाइडेड बाई फोर करना है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि पहले डिवीजन आएगा फिर मल्टीप्लिकेशन आएगा। तो इसे आप इस तरीके से समझ लो। तो बारह को चार से डिवाइड करते हो तो कितना होता है आपको, चार चौ चार तीन बारह, तो यहाँ पे तीन आ जाएगा। यहाँ पे फिर बाकी को आप वैसे ही लिख दो, माइनस एट प्लस सिक्स। तो यहाँ पे अब एटीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, तो एटीन इंटू थ्री होता है अठारह तीन चौवन, तो ये हो गया फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर और ये माइनस एट प्लस सिक्स कितना होता है तो माइनस टू हो जाएगा। तो फिफ्टी फोर माइनस टू कितना होता है, फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू आपका आंसर का ही आंसर है। तो आप ऑप्शन ए आपका सही हो गया, ए में आपको फिफ्टी टू दिया हुआ है। तो ये आसान क्वेश्चन है, इसे आपको सीधे देखना है और इसी तरीके से ये ट्रिक फॉलो करना है। इस पे मैं चारों सेट में प्रैक्टिस करा चुका हूँ, वो जरूर जाकर के सॉल्व करते रहिए। लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन को, रीजनिंग के किसी क्वेश्चन को नहीं छोड़ना है। रीजनिंग के सारे क्वेश्चन बनाने के लिए ही मिलते हैं, वो आपको सिलेक्शन तक बहुत करीब पहुंचाता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक चीज मैं आपको कहना चाहता हूँ गाइस, काफी लोग ये सजेशन दे रहे थे कि टेलीग्राम का ग्रुप बना लेना चाहिए, तो आपको ये बता देना चाहता हूँ कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का आपको लिंक मिल जाएगा। तो आप जो भी लोग टेलीग्राम ऐप यूज करते हो उसको जाकर के आप वहां पे एग्जैक्ट वे टाइप करोगे E X A C T, तो आपको वहां पे चैनल मिल जाएगा। उस ग्रुप में आप जाकर के ऐड हो सकते हो, वहां पे ज्वाइन कर सकते हो। आपको वहां पे सारे क्वेश्चंस जो भी स्टडी मटेरियल्स हैं वहां पे आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। जो भी एग्जाम से रिलेटेड अपडेट्स होंगे वहां पे आपको सबसे पहले मैं ऐड कर देता हूं। तो आप जाकर के उस ग्रुप को जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। अगर आप अभी तक टेलीग्राम ग्रुप नहीं यूज़ कर रहे हो और आपको इसके बारे में नहीं पता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत लोगों को नहीं पता है। ये बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह ही होता है, व्हाट्सएप ग्रुप की तरह ही होता है। लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप में क्या होता है कि सभी मेंबर्स जो ग्रुप में होते हैं उनको एक दूसरे का फ़ोन नंबर दिख रहा होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, इस व्हाट्सएप पे स्टडी ग्रुप बनाने में क्या दिक्कत होते हैं कि प्राइवेसी बहुत हद तक दूस-, एक दूसरे का हार्म होते रहता है, बहुत तरीके के गलत सही मैसेज उसमें आते रहते हैं। तो वो सारी चीज़ों को अवॉइड करने के लिए, वो एक बेसिकली अवॉइड करने के लिए आपको टेलीग्राम एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। वहाँ पे आप मुझे जो भी स्टडी मटेरियल देना होगा वहाँ पे मैं देते रहूँगा। कोई जो भी मेंबर्स होंगे उनकी प्राइवेसी को कोई हार्म नहीं करेगा, किसी को किसी का नंबर नहीं पता चलेगा, ठीक है। और आराम से वो स्टडी मटेरियल्स को एक्सेप्ट कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल्स के साथ वो पढ़ सकते हैं, किसी भी तरीके का कोई हार्म नहीं, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, सब सिक्योर है। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहा है आपको, arrange the following in logical order. आपको यहाँ पे ये लॉजिकल ऑर्डर में ये चीज को अरेंज करना है। कैसे अरेंज करना है कि यहाँ पे देखिए एक से लेके पांच तक कुछ आपको वर्ड्स दे दिए गए हैं और आपको पता करना है कि किस तरीके से ये सीक्वेंस फॉलो कर रहा होगा। सबसे पहले क्या बोला है, टेबल। टेबल मतलब क्या होता है, आपका मेज जो है हो गया, वो आपका टेबल हो गया। फिर क्या बोला है, ट्री। फिर क्या है, वुड। ट्री मतलब क्या हो गया, वृक्ष। वुड मतलब क्या हो गया, लकड़ी। सीड मतलब क्या हो गया, बीज। पांचवा क्या है, प्लांट। प्लांट मतलब क्या हो गया, पौधा। तो अब आप बताओ कि ये चीज जो है आपको दिमाग से अपने कॉमन सेंस से बनाना है, इसका कोई ट्रिक ही नहीं है। देखिए यहाँ पे सीड है, सीड सबसे पहले आप क्या करते हो, बीज बोते हो जमीन में। क्या करते हो आप, बीज बोते हो। बीज बोने के बाद वो क्या होता है, अंकुरित होता है, एक प्लांट बनता है, पौधा बनता है, ठीक है। पौधा बनने के बाद क्या होता है, यानी कि सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, बीज करते हैं। तो बीज कहाँ पे दिया हुआ है, चौथे नंबर पे, तो चौथा। फिर क्या होता है, उससे प्लांट बनता है, तो प्लांट उस बीज से निकलता है, तो पांचवा नंबर, प्लांट पांचवें नंबर पे है। फिर क्या होता है आपको, ये जो पौधा है वो एक वृक्ष की तरह बन जाता है, वृक्ष की तरह बन जाता है, ठीक है। फिर अब ये वृक्ष बन गए जाने के बाद इसमें क्या होता है, ये इसके जो ब्रांचेज होते हैं उसके लकड़ियों को हम लोग काटते हैं, लकड़ियां इनसे कटती हैं। तो अब आपका दूसरे नंबर पे ट्री आ गया, ट्री के बाद आपका क्या आ गया, वुड आ गया, मतलब लकड़ियां हम लोग उससे तोड़ते हैं, तो ये तीसरे नंबर पे है। फिर लकड़ियों का क्या करते हैं, तो लकड़ियों का टेबल बना लेते हैं हम लोग। तो टेबल कितने नंबर पे है, पहले नंबर पे। तो यही आपका सीक्वेंस फॉलो करेगा, four five two three one, four five two three one आपका बी में दिया हुआ है, तो यही आपका आंसर हो गया फोर फाइव टू थ्री वन, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। यहाँ पे आपको ये सेम वही क्वेश्चन है, इसे लॉजिकल ऑर्डर में आपको सजाना है और आपको कमेंट सेक्शन में अपना आंसर देना है। देखते हैं कितने लोगों का कॉमन सेंस सही बैठता है। यहाँ पे पहले आपको ऑप्शन में क्या दिया, पोस्ट बॉक्स, फिर लेटर, फिर इन्वेलप, फिर डिलीवरी, फिर क्लियरेंस। पोस्ट बॉक्स मतलब क्या होता है, जो आपका पोस्ट बॉक्स होता है जिसमें आप चिट्ठी गिराते हो। लेटर क्या होता है, जो आपका चिट्ठी है। इन्वेलप क्या होता है, जो चिट्ठी को गिराने के लिए जो आप इन्वेलप यूज करते हो वो इन्वेलप हम लोग उसे इन्वेलप कहते हैं, ठीक है। फिर डिलीवरी किया जाता है, फिर क्लियरेंस किया जाता है। तो ये चीज़ें किस तरीके से काम करती हैं, पहले क्या होता है, बाद में उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, यही चीज़ आपको अपने कॉमन सेंस से बताना है, आंसर करना है। और इसका आंसर मैं आपको अगले सेट में दूंगा और वो अगला सेट बहुत ही जल्दी आएगा। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। काफी लोगों का मन था कि SYLLOGISM के क्वेश्चंस जरूर ऐड हों, क्योंकि SYLLOGISM से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। SYLLOGISM एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको बनाने का बहुत ही आसान तरीका है। मैं आपको क्वेश्चंस में ही इतनी प्रैक्टिस करा दूंगा कि आपको फर्दर ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, स्टेटमेंट दिया हुआ है और फिर यहाँ पे कंक्लूजन दिया हुआ है। एक चीज़ जो मैं आपको पिछले सेट में बता चुका था, इसका जो बेसिक रूल्स बता दिया था वो एक बार फिर से दोहरा लीजिए, समझ लीजिए। आने वाले सेट में मैं आपको चाहूँगा कि सभी लोग जुड़े होंगे और इन सारे सेट के साथ जुड़े होंगे, ताकि मुझे बार-बार सभी चीज़ों को दोहराना ना पड़े। यहाँ पे मैं क्या पिछले सेट में बताया था कि जो भी स्टेटमेंट में दिया हो उसे बयान कहते हैं या कथन कहते हैं, ठीक है।
तो जो भी आपको जो भी बयान में बोला गया हो उसे आपको मान लेना है कि ये परमात्मा ने बोला है, ये ऊपर वाले ने बोला है, अल्लाह ने बोला है, वाहिगुरु ने बोला है, और वो जो भी बोलते हैं वो सत्य होता है। उनको झुठलाने की हिम्मत हम लोगों में से किसी को नहीं है, वो परम सत्य है। ठीक है, अगर उन्होंने कहा है कि राजा रा, जैसे पिछले सेट में मैं बोला था कि सभी राजा क्या होते हैं, रानी होते हैं, तो सभी राजा रानी हैं, ये आपको मान लेना है। ऐसा आपको नहीं सोचना है कि राजा रानी कैसे हो सकता है, राजा तो पुरुष है, रानी महिला है, तो पुरुष महिला कैसे हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको सोचना नहीं है, अपना दिमाग नहीं लगाना है, लॉजिक नहीं लगाना है, सीधे मान लेना है कि स्टेटमेंट में जो भी चीज़ें लिखी गई हैं वो होगा ही होगा। और कंक्लूजन जो दिया हुआ है, यानी कि निष्कर्ष जो दिया हुआ है, उस निष्कर्ष, ये निष्कर्ष मानना है कि हम लोग जैसे जो तुच्छ प्राणी होते हैं, जो मानव जाति होते हैं, वो अपने तरीके से भगवान के या ऊपर वाले के कथन को झुठलाने की कोशिश करते हैं, कुछ बोलते हैं। तो अब हम लोग में से कौन इंसान सही बोल रहा है, नहीं बोल रहा है, वो आपको यहाँ पे दो लोगों का कथन दिया हुआ है, स्टेटमेंट दिया हुआ है, कंक्लूजन दिया हुआ है। आपको चेक करना है कि भगवान के दिए गए बातों से ये मेल खा रहा है कि नहीं, आपको ये चेक करना है। ठीक है, और इसके लिए मैं बता दिया हूं कि सबसे बेस्ट ट्रिक है कि वेन डायग्राम बनाना है, आपको फिगर बनाना है। तो देखिए आपको क्या बोला है, ऑल पावर्स आर हीट्स। क्या बोला है, सभी के सभी पावर क्या है, हीट है। तो सभी अब आप पावर यहाँ पे डाल दो, पावर का आपको इनिशियल ही लेना है, यानी कि पहला अल्फाबेट ही आपको लिखना है। तो पावर का हमने पी लिख दिया। ऑल पावर्स आर हीट, तो ये अगर मान लीजिए ऑल पावर्स है, पावर का इतनी, अगर इतना एरिया पावर कवर करके रखा हुआ है, तो बोला है सभी का सभी पावर क्या होता है, हीट होता है, यानी कि हीट ऑब्वियसली इसके अंदर में आ जाएगा, पावर के अं-, पावर अंदर आ जाएगा हीट के, क्योंकि बोल रहा है सभी का सभी पावर क्या है, हीट है। तो यहाँ पे देखिए हीट का जितना एरिया है उसी के अंदर में पावर का एरिया आ रहा है। ठीक है, इसे आप इस तरीके से भी समझ लेते हो कि आपकी जो भी संपत्ति है वो आपके पिताजी की संपत्ति है, इस तरीके से भी आप समझ लीजिए। ठीक है, फिर क्या कह रहा है, सम फोर्सेस आर हीट्स, कुछ फोर्सेस जो है हीट है, तो ये तो आपका हीट एच है, तो कुछ फोर्सेस हीट है, कुछ इस तरीके से फिगर बन जाएगा। यहाँ पे एफ है, कुछ फोर्सेस हैं और ये आपका हीट है, तो ये आपका ये, ये जो दिख रहा है ये पार्ट आपको बता रहा है कि कुछ फोर्सेस हीट है। फिर आपको क्या बोल रहा है, ऑल फोर्सेस आर इंजन्स, सभी के सभी फोर्सेस क्या है, इंजन है। तो हम लोग कुछ इस तरीके से बना लेंगे, तो ये आपका इंजन हो गया। तो क्या बोला है, सभी के सभी फोर्सेस इंजन है, तो ये सभी के सभी फोर्स इंजन के अंदर आ गया, फिगर टोटल बन गया। अब आपको कंक्लूजन चेक करना है। तो देखिए यहाँ पे आप कंक्लूजन क्या कह रहा है, निष्कर्ष क्या कह रहा है, at least some heats are energies. तो यहाँ पे क्या, क्या बोला है, एटलीस्ट बोल रहा है, तो एटलीस्ट कुछ नहीं होता है, एटलीस्ट काट दीजिए, मतलब सम हीट्स आर इंजन, कुछ हीट इंजन है क्या। देखिए यहाँ पे आपका हीट दिया हुआ है और कुछ हीट इंजन है, तो ये चीज देखिए कुछ हीट तो इंजन है, यहाँ पे आपको फिगर में दिख रहा है कि यहाँ पे इस तरीके से ये पोर्शन जो आपका दिख रहा है वो हीट भी है और इंजन भी है, दोनों एक दूसरे से कोइंसाइड कर रहा है। तो ये चीज़ आपका बिल्कुल सही है, ये निष्कर्ष किसी भी तरीके से भगवान के कथन को गलत नहीं साबित कर रहा है, ऊपर वाले के कथन को गलत नहीं साबित कर रहा है, यानी कि ये सही है। फिर दूसरा ऑप्शन देखिए जो कंक्लूजन बोल रहा है, no power is a force, कोई भी पावर फोर्स नहीं है। तो यहाँ पे देखिए ये आपका पावर है, और बोल रहा है कि कोई भी पावर फोर्स नहीं है। तो इस फिगर में तो दिख रहा है कि कोई भी पावर फोर्स नहीं है, लेकिन अगर हम पावर को कुछ इस तरीके से बना दिए रहते तो क्या बताइए। अभी भी देखिए पहला कंक्लूजन जो था ऑल पावर्स आर हीट, तो यहाँ पे देखिए सभी के सभी पावर हीट हैं, हीट के अंदर में ही आ रहा है। लेकिन अब इस फिगर में जो देखिए आपको क्या कह रहा है, नो पावर इज फोर्स, यहाँ पे लेकिन कुछ पावर जो है फोर्स तो दिख रहा है कि ये पोर्शन जो है आपका दिख रहा है ना, कुछ पावर फोर्स है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब भी आपको हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, फिगर देख के लगे कि ऐसा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो उसको सीधे नहीं मानना है कि ऐसा नहीं होगा, ठीक है, कि वो नहीं होगा। अब आपको यहाँ पे आंसर करना है कि कौन सा सही हुआ, तो आपका only conclusion one follows, only conclusion one true, only conclusion one is true, सिर्फ आपका कंक्लूजन वन सही है, यही आपका आंसर हो गया, ये आपका आंसर सही हो गया। तो रीजनिंग के लिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि रीजनिंग के सेट आपको जितना मैं सॉल्व कराता हूँ, आपको जितने सारे टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस पर मैं मैक्सिमम प्रैक्टिस करा दूंगा इसी सेट वाइज सेट से। तो आप इसी तरीके के सारे वीडियोस को देखने के लिए जीके, जीएस, मैथ्स और रीजनिंग के इंपॉर्टेंट वीडियोस डेली अपलोड हो रहे हैं, तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, और साथ ही टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप अपडेटेड रह सके सारे स्टडी मटेरियल से, सारे अपडेट से, चाहे वो आपके जॉब से रिलेटेड भी क्यों ना हो। आपकी वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करें, शेयर करें इसे अपने दोस्तों तक, अपने फैमिली मेंबर्स तक, अलग अलग सोशल मीडिया पे। मिलते हैं इसी तरीके के और सेट के साथ। तो Exactway के साथ जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। आने वाले एग्जाम्स के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।